Hi everyone, welcome to my channel. तो आज हम IELTS reading करेंगे। IELTS reading के अंदर जो लिस्ट ऑफ Headings वाले क्वेश्चंस होते हैं वो हम सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। तो यहाँ पे देखिए, मैं आपको इस वीडियो के अंदर टिप्स बताऊंगा जिसकी वजह जिनको यूज़ करके आप IELTS रीडिंग्स होती है उसको बहुत ही ईजी तरीके से कर सकते हो और बहुत ही अच्छा स्कोर कर सकते हो। ये जो लिस्ट ऑफ Headings होते हैं, बहुत सारे स्टूडेंट्स होते हैं उनको बहुत ज़्यादा टफ लगता है। मैं आपको आज बहुत ही ज़्यादा ईजी ट्रिक तरीका बताऊंगा, बहुत ही ईजी टिप्स है। इसको यूज़ करके आपके IELTS के reading वाले सेक्शंस के अंदर लिस्ट ऑफ Headings होती है उसके अंदर सारे के सारे क्वेश्चंस है वो होपफुली करेक्ट होंगे। तो जो आज हमने पैसेज लिया उसका नाम है the meaning and power of smell. इसके अंदर हम देखते हैं कि कैसे करते हैं। तो मैं आपको दो tricks बताऊंगा जिसका यूज़ करके आप इस वाले सेक्शन को अच्छे से कर सकते हो और फाइव क्वेश्चंस है तो आप इजीली फोर तो कर ही सकते हो। अगर आपको कुछ भी समझ नहीं आता, वर्ड्स मीनिंग में दिक्कत आती है या फिर कुछ भी आती है। नॉर्मली मुझे ये सुनने को मिलता है कि सर हमें जो वर्ड मीनिंग होती है वो नहीं आती है, ये जो वोकेबुलरी वो हमारी वीक है, इसकी वजह से हमारी IELTS है वो समझ नहीं आती, IELTS की reading वो समझ नहीं आती। तो अब इसके अंदर देखिए क्या करना है आपको। अगर आपको वर्ड्स नहीं आते हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, आपको बस अच्छे से ये जो ट्रिक है वो समझने की ज़रूरत है, ठीक है। तो पूरा वीडियो देखिए, मैं आपको दो tricks बताऊंगा जिनका यूज़ करके आप इजीली फाइव में से फोर तो स्कोर कर ही सकते हो अगर फाइव क्वेश्चन है तो, ठीक है। और आ, अगर आप थोड़ा सा और दिमाग लगाते हो तो फाइव में से फाइव इजीली स्कोर कर सकते हो। तो देखो पहली ट्रिप, पहली जो टिप्स है, ट्रिक है वो क्या है कि आपको जो, जो भी पैसेज दिया गया है, जो भी टेक्स्ट दिया गया है उसकी स्टार्टिंग की है ना एक दो लाइन पढ़नी है और जो लास्ट की है वो एक दो लाइन है वो आपको पढ़नी है, ठीक है। बीच का हमें कुछ भी नहीं देखना है, ठीक है। और उसके बाद हम क्वेश्चन पे जाएंगे, जो भी Headings दी गई है उसके बाद जाएंगे। पहले हम टेक्स्ट को पढ़ेंगे उसके बाद जाएंगे Headings पे, ठीक है गाइज। तो यहाँ पे देखिए हम स्टार्टिंग के अंदर क्या पढ़ेंगे, दो तीन लाइन है वो पढ़ेंगे, उसके बाद लास्ट की दो तीन लाइन पढ़ेंगे और उसके बाद जाएंगे हम क्वेश्चन पे। तो यहाँ पे देखिए मैं आ, क्या कर रहा हूँ, हाईलाइट कर रहा हूँ। जो स्टार्टिंग की दो तीन लाइन्स होती हैं उनको मैं हाईलाइट कर रहा हूँ और उनके अंदर आपको ईजिली है वो तीन से चार आंसर तो आपको ईजिली मिल जाएंगे इनके अंदर, ठीक है। एक या फिर दो टेक्स्ट होते हैं पांच क्वेश्चन में से जिनके अंदर आपको पूरा पढ़ना पड़ता है। बाकी जो सारे के सारे टेक्स्ट हैं उनमें आपको पूरा पढ़ने की भी ज़रूरत नहीं है। आपको सिर्फ स्टार्टिंग की एक दो लाइन और लास्ट की एक दो लाइन अगर आप अच्छे से समझ के पढ़ते हो तो ईजिली आपका आंसर वो आपको मिल जाएगा, ठीक है। सिर्फ एक क्वेश्चन नॉर्मली एक क्वेश्चन होता है या फिर दो क्वेश्चन होते हैं जिनके अंदर आपको पूरा पढ़ना पड़ता है, बाकी के सारे क्वेश्चन ऐसे ही हो जाते हैं। देखिए हम यहाँ पे देखिए क्या करते हैं, Odors are also is essential cues in social bonding. One responded to survey believed that there is no true emotional bonding without touching and smelling a loved one. In fact, infants recognize the odors of their mother soon after birth and adults can often identify their children or spouses by scent. तो यहाँ पे हमने तीन चार लाइन पढ़ी है स्टार्टिंग की, तो इसके अंदर हमें क्या समझ में आ रहा है, यहाँ पे ये वो बोल रहा है कि ये जो सोशल बॉन्डिंग होती है उसके लिए क्या करता है, ऑर्डर। ऑर्डर का मतलब होता है स्मेल, वो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल है वो प्ले करता है, ठीक है। उसके बाद वो बोल रहा है कि एक सर्वे है जिसके अंदर ये पाया गया है कि कोई भी ट्रू इमोशनल फीलिंग्स होती है, बॉन्डिंग होती है, वो टच या फिर स्मेल के बिना नहीं हो सकती, ठीक है। और उसके आगे वो बोलता है in fact infants recognise the odour of their mother soon after birth and adults can often identify their children और स्पाउसेस बाय सेंट। और फिर वो बोलता है कि जो इन्फेंट्स होते हैं, जो बच्चे होते हैं, वो अपनी मदर को स्मेल से पहचान लेते हैं उनका बर्थ होने के बाद, और जो एडल्ट्स होते हैं वो अपने चिल्ड्रन को, बच्चों को और स्पाउसेस को, अपनी जो पति पत्नी होती है उनको स्मेल से, सेंट से वो पहचान लेते हैं, ठीक है। अब देखो यहाँ पे स्टार्टिंग की हमने पढ़ी, अब देखते हैं हम ऐसी कोई Heading है वो हमें मिलती है क्या। चलिए नीचे चलते हैं, देखते हैं ऐसा कुछ है क्या। देखो पहला वाला क्या है, the difficulties of talking about smells, ऐसा कुछ भी नहीं पढ़ा हमने अभी तक। The role of smell in personal relationships, ऐसा है, ठीक है, तो इसको हम इसको हम अभी के लिए रोक देते हैं, ठीक है। फ्यूचर स्टडीज़ नहीं मिला, ठीक है। Relationship between brain and nose, ऐसी कोई बात हुई है ब्रेन नोज की कोई बात नहीं हुई। The interpretation of smell as a factor in finding groups, defining groups, ऐसी भी कोई बात नहीं हुई है। Why a senses of smell is not appreciated, ऐसा भी कुछ नहीं हुआ है, आ, कोई बात नहीं हुई ऐसी भी। Smell is a superior sense, ऐसी भी कोई बात नहीं हुई है। The relationship between smell and feelings, ये हो सकता है, ठीक है। तो हमारे पास देखो ये जो लास्ट वाला है और जो दो नंबर वाला है वो बच्चे हमारे पास, ठीक है। तो हमने क्या पढ़ा था ऊपर, क्या पढ़ा था कि जो बच्चा होता है वो अपनी माँ को पहचान लेता है, ठीक है, और जो एडल्ट्स होते हैं वो अपने स्पाउसेस को, पार्टनर्स को है वो पहचान लेते हैं और अपने बच्चों को पहचान लेते हैं, ठीक है। और यहाँ पे क्या लिखा है, the relationship between smell and feelings. Smell and feelings के अंदर कोई रिलेशनशिप की बात हुई है क्या? ना, ऐसा तो कुछ नहीं हुआ, ठीक है। तो फिर हमारा आंसर क्या होगा, ये वाला होगा, the role of smell in personal relationships. देखो पहले वाली लाइन में क्या लिखा है, odours are also essential cues in social bonding. तो यहीं से बोल हमें समझ आ जाता है थोड़ा कि सोशल बॉन्डिंग के अंदर ओडर से वो बहुत ही अच्छा रोल है वो प्ले करती है। उसके बाद यहाँ पे जो इन्फेंट है उसका उसकी मदर से पर्सनल रिलेशनशिप है, ठीक है। उसके बाद एडल्ट है, एडल्ट के बाद क्या बोलता है वो, चिल्ड्रन से उसके स्पाउजेस से, स्पाउजेस से क्या होता है, ये क्या है, पर्सनल रिलेशनशिप। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, नंबर दो हो जाएगा, ठीक है। ऐसे ही अब देखो यहाँ पे हमें सिर्फ स्टार्टिंग की तीन चार लाइन पढ़नी पड़ी, हमें तो लास्ट की भी नहीं पढ़नी पड़ी, ठीक है। अब ऐसा ही हम यहाँ पे करेंगे, स्टार्टिंग की तीन चार लाइन पढ़ेंगे और लास्ट की तीन चार लाइन पढ़ेंगे, ठीक है। कभी-कभी एक दो लाइंस में भी आंसर मिल जाते हैं, ठीक है। अब देखो यहाँ पे क्या लिखा है, In spite of its importance to our emotional and sensory lives, smell is probably the most undervalued sense in many culture. The reason often given for the low regard in which smell is held is that in comparison with its importance among animals, the human sense, the human sense of smell is feeble and undeveloped. अब देखो यहाँ पे क्या बात कर रहा है, पहली लाइन के अंदर वो क्या बात कर रहा है, Its importance to emotional sensory life, smell is probably the most undervalued sense in many cultures, ठीक है। अंडरवैल्यू का मतलब होता है किसी चीज़ की वैल्यू नहीं की जाना, ठीक है। वैल्यू नहीं की जाना का मतलब हम उस चीज़ को अप्रिसिएट नहीं कर सकते, ठीक है, नहीं करते, ठीक है। तो यह क्या हो गया, smell is probably the most undervalued sense in many cultures. तो ये बता रहा है कि जो स्मेल होती है उसको वो बहुत ही ज़्यादा क्या है, अंडर वैल्यूड है बहुत सारे कल्चर्स के अंदर। उसके बाद वो क्या बता रहा है, रीजंस बता रहा है। रीजंस का मतलब क्या होता है, रीज़न का मतलब होता है वाई, वाई का आंसर होता है वो हम रीजंस में देते हैं, ठीक है। तो क्या हो जाएगा, the reason often given for the low regard in which smell is held is that in comparison with its importance among animals, the human sense of smell is feeble and undeveloped. वो आगे ये बोलता है कि इसका रीज़न है, ये क्या है रीज़न, कि जो एनिमल्स होते हैं ना उनकी जो स्मेल, जो सेंसेस होती है ना वो बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होती है, ठीक है। उसकी कंपैरिजन में जो ह्यूमन होते हैं ना उनके वो सेंसेस होते हैं जो स्मेल करने के, वो उतने ज़्यादा क्या नहीं होते, डेवलप्ड नहीं होते और फीबल होते हैं। फीबल का मतलब होता है मतलब वीक होते हैं, उतने ज़्यादा स्ट्रॉन्ग नहीं होते, ठीक है, और अनडेवलप्ड होते हैं, उतने ज़्यादा डेवलप नहीं होते। तो यहाँ पे हमारा जो कंपेयर है वो किससे किया गया है, एनिमल से किया गया है, ठीक है। अब चलते हैं Headings में, ऐसा कुछ है क्या हमारे पास हेडिंग में, तो हेडिंग में चलते हैं। देखो difficulties of talking about smells, ऐसा कुछ भी नहीं है, ठीक है। द फ्यूचर स्टडी की कोई बात हुई है, नहीं हुई है। The relationship between brain and nose, ऐसा भी कुछ नहीं है। The interpretation of smells as a factor in defining groups, groups को डिफाइन करने के बारे में भी ऐसा कुछ बात नहीं हुई है, ठीक है। और why a sense of smell is not appreciated, अब देखो यहाँ पे मैंने एक, अ, उस ऊपर टेक्स्ट के अंदर एक वर्ड आया था अंडर वैल्यूड, ठीक है, जिसका मतलब होता है नॉट अप्रिसिएटेड। तो यहाँ पे भी क्या है, नॉट अप्रिसिएटेड, ठीक है। और उसके बाद हमें रीजंस भी दिया गया था, द रीजंस भी दिया गया था। रीजंस क्या था कि जो हमारे ह्यूमंस होता है उनको किससे कंपेयर करते हैं, हम एनिमल से कंपेयर करते हैं, इसलिए क्या होता है कि ये जो बात होती है वो इसलिए होती है, ठीक है। इसलिए जो ह्यूमन का जो क्या है स्मेल का जो सेंसेस है वो क्या है, नॉट अप्रिसिएटेड है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, नंबर सिक्स। ऐसे ही चलते हैं डी के अंदर, डी वाला टेक्स्ट देखते हैं, डी टेक्स्ट देखते हैं, डी के अंदर हमारे पास क्या है। अब देखो सेम ट्रिक यूज़ करेंगे यहाँ पे भी, स्टार्टिंग की दो लाइन और लास्ट की दो लाइन, ठीक है, उसके अंदर हमें होपफुली आंसर है वो मिल जाएगा, ठीक है। यहाँ पे देखो, smell however is highly elusive phenomenon, odours unlike colours for instance cannot be named in many languages because the specific vocabulary simply doesn't exist. Okay, यहाँ तक पढ़ लिया। अब लास्ट वाली लाइन पढ़ लेंगे। We must make do with descriptions and recollections, this has implications for olfactory research, ठीक है। अब जो ऊपर वाली लाइन से उनका हम देखते हैं क्या मतलब निकलता है। Smell however is a highly elusive phenomenon, जो स्मेल होती है वो बहुत ही ज़्यादा इल्यूसिव फिनोमिनन होता है। ऑर्डर्स अनलाइक कलर्स, ऑर्डर्स होती है जो स्मेल होती है वो कलर्स की, कलर्स की अनलाइक का मतलब होता है कलर्स के जैसे नहीं, ठीक है। For instance can not be named in many languages because the specific vocabulary simply doesn't exist. तो यहाँ पे क्या करना चाहता है कि जैसे कलर होता है हम बोल देते हैं ये कलर है वो पिंक है, तो वैसा नहीं होता है किसके साथ, स्मेल के साथ, और उसके लिए कोई स्पेसिफिक वोकेबुलरी भी नहीं होती उसको डिस्क्राइब करने के लिए, ठीक है। फिर आगे वो क्या बोलता है, it smells like we have to say when describing an odour. फिर वो आगे बोलता है कि अगर हमें कुछ डिस्क्राइब करना है कि उसके अंदर वैसी स्मेल आ रही, तो हमें कोई पर्टिकुलर वर्ड नहीं है हमारे पास कि इसके अंदर वैसी स्मेल आ रही है। जैसे हम कलर्स में क्या करते हैं, वो पिंक कलर है, वो ब्लैक कलर है, वो ब्लू कलर है, ठीक है। लेकिन स्मेल के अंदर ऐसा कुछ नहीं होता, हमें वो बताने के लिए ऐसे बोलना पड़ता है कि उसके अंदर वैसी स्मेल आती है, ठीक है। तो इसके प-, तो हमारे पास इसके लिए कोई स्पेसिफिक वोकेबुलरी नहीं है, ठीक है। तो इसका मतलब क्या होता है, हमार, हमको क्या आती है, डिफ़िकल्टीज आती है इसको बताने के लिए, ठीक है। बेसिकली इससे हम यही समझते हैं। तो अब देखते हैं कोई listofheadings के अंदर है या the difficulties of talking about smells, ठीक है। हमारे पास कोई क्या नहीं है, क्या नहीं है हमारे पास, हमारे पास स्पेसिफिक वोकेबुलरी नहीं है, तो हमें डिफ़िकल्टी होती है। We, we, we have to say it smells like. Author है उसने साफ साफ लिख रखा है, ठीक है, कि हमें क्या कहना पड़ता है, we have to say it smells like, ठीक है। और हमारे पास कोई भी स्पेसिफिक वोकेबुलरी नहीं है किसी स्मेल को डिस्क्राइब करने के लिए, तो इसका आंसर ये हो जाएगा। और अगर आप बाकी ऑप्शन देखना चाहो तो फ्यूचर स्टडीज़ की कोई बात नहीं हुई है, रिलेशनशिप बिटवीन ब्रेन नोज की कोई बात नहीं हुई है, इंटरप्रिटेशन ऑफ स्मेल्स की भी कोई बात नहीं हुई है, smell is a superior sense ऐसा भी कुछ नहीं देखा है हमने। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, number one, the difficulties of talking about smells. अब देखते हैं ई के अंदर, ई के अंदर देखते हैं क्या है हमारे पास। ये जो ई है इसको हम देखते हैं क्या लिखा है गया, most of the research on smell undertaken to date has been. अब सेम ही रूल यूज़ करेंगे यहाँ पे भी, जो tricks है वो हमने सीखी वो सेम tricks है, वो क्या करेंगे, अप्लाई करेंगे। ओके, स्टार्टिंग ये तीन चार लाइन लाइंस होती है उनके अंदर ही हमें हमारा आंसर है वो मिल जाएगा होपफुली। ठीक है, नहीं मिलेगा तो आगे देख लेंगे। Most of the research on smell undertaken to date has been a physical scientific nature. ठीक है, ये बोल रहा है कि रिसर्च की गई है उसके पीछे क्या है, फिजिकल साइंटिफिक नेचर है। आज तक जो भी रिसर्च की गई है to date has been of a physical scientific nature, उन सब का क्या है, फिजिकल साइंटिफिक नेचर है। Significant advances have been made in understanding of the biological and chemical nature of olfaction. और जो क्या है, significant advances have been made, बहुत सारी जो एडवांस क्या होती है, टेक्नोलॉजीज होती है, एडवांसमेंट होती है, वो क्या हो चुकी है is in the understanding of the biological and chemical nature of olfaction, but many fundamental questions have yet to be answered. ये बोल रहा है कि बहुत सारी एडवांसमेंट हो चुकी है स्मेल की, जो डिस्कवरी है, रिसर्च, उसके अंदर बहुत सारी एडवांसमेंट हो चुकी है, मतलब बहुत तरक्की कर ली है। लेकिन यहाँ पे देखो, but many fundamental questions have yet to be answered, लेकिन बहुत सारे फंडामेंटल क्वेश्चन है, बेसिक क्वेश्चन है, उनका आंसर अभी भी देना बाकी है। और आगे क्या लिखा है, researchers have still to decide whether smell is one sense और टू। कहने का मतलब क्या है कि जो रिसर्चर है उन्होंने बहुत कुछ कर लिया है, बहुत सारे जो एडवांसमेंट है उन्होंने कर लिया है, लेकिन कुछ जो बेसिक क्वेश्चन है उनका आंसर अभी भी नहीं मिला है उनको। ठीक है, तो मतलब क्या है, उनके पास आंसर है वो क्या है, आंसर है वो बाकी है, क्वेश्चंस है कुछ जिनके आंसर उनको अभी भी ढूंढना है। अब देखो इतना पढ़ के देखते हैं हमें आंसर मिलता है या फिर नहीं मिलता है। नहीं मिलता है तो हम लास्ट की लाइन से वो भी पढ़ लेंगे। अब देखो यहाँ पे नंबर वन तो हो गया, नंबर टू भी हो गया, ठीक है। Number three future studies into smell, ठीक है, फ्यूचर की बात हुई क्या उसके अंदर? हाँ बिल्कुल हुई है। क्या बात हुई है कि जो फ्यूचर के अंदर है वो बहुत सारे क्वेश्चन है, फंडामेंटल क्वेश्चन है, उनका आंसर है वो रिसर्चर्स हैं, उनको ढूंढने की ज़रूरत है। ठीक है, तो इसको हम अभी के लिए रख लेते हैं। रिलेशनशिप नोज एंड ब्रेन कुछ भी नहीं हुआ, डिफाइनिंग ग्रुप्स ऐसी भी कोई बात नहीं है, smell is a superior sense ऐसी भी कोई बात नहीं है, तो इसका आंसर हो जाएगा नंबर थ्री। अब देखिए हम देखते हैं एफ को देखते हैं, एफ के अंदर क्या है, However, smell is not simply a biological and psychological phenomena. Okay, यहाँ पे भी सेम ही रूल है, वो करेंगे हम और देखते हैं क्या हमें मिलता है। सिंपल सी ट्रिक है, इससे आपका टाइम भी बच जाएगा और आपको आंसर भी है वो होपफुली मिल जाएगा। ठीक है, अब स्टार्टिंग की दो तीन लाइन पढ़ेंगे, उसके बाद लास्ट की दो तीन लाइन पढ़ेंगे। However, smell is not simply a biological and psychological phenomena. Smell is culture, hence it is a social and historical phenomena. Odors are invested with culture values. यहाँ पे ये बोल रहा है कि स्मेल है वो बायोलॉजिकल और साइकोलॉजिकल फिनोमिना नहीं है, उसके अलावा स्मेल का है वो कल्चर से भी क्या है, रिलेशन है। Hence it is a social and historical phenomena. तो फिर वो बोलता है कि ये कल्चर से भी रिलेटेड है, इसलिए इसका क्या है, ये सोशल और हिस्टोरिकल फिनोमिना भी है। Odours are invested with culture values. Odours होती है जो स्मेल होती है, ओडर का मतलब होता है स्मेल, स्मेल होती है वो क्या होती है, कल्चर वैल्यूज से भी क्या होती है, रिलेटेड होती है, उनमें भी पाई जाती है। ठीक है, अब इतना पढ़ के तो हमें कुछ समझ आ रहा है कि चलिए देखते हैं क्या कुछ मिलता है क्या हमारे को। नंबर थ्री हो गया। नंबर फोर देखिए, ब्रेन और नोज के अंदर कुछ भी नहीं है। Interpretation of smells as a factor in the defining groups, groups की तो कोई बात नहीं है, डिफाइनिंग ग्रुप्स नहीं हुई है। सिक्स हो गया। सेवन स्मेल इज सुपीरियर, हम्म, और feeling and smell and feelings ऐसा भी कुछ नहीं है। चलो ठीक है, अब इसका लास्ट वाला सेक्शन भी हमें पढ़ना पड़ेगा। ठीक है, अब लास्ट की दो लाइन है वो हम लास्ट की एक लाइन पढ़ते हैं, उसके बाद देखते हैं मिलता है क्या। उसके बाद अदरवाइज़ तो हमें ये पूरा पढ़ना पड़ेगा। मैंने बोला था कि एक दो क्वेश्चन होते हैं जिनके अंदर हमें पूरा पढ़ना पड़ता है, बाकी जो नॉर्मल क्वेश्चंस होते हैं पाँच में से तीन चार तो ऐसे ही मिल जाते हैं। ठीक है, देखते हैं लास्ट के अंदर मिलता है। The study of the culture history is, uh, the study of the culture history of smell is therefore in a very real sense an investigation into the essence of human culture. यहाँ पे भी हमें ज़्यादा कुछ समझ नहीं आ रहा है, थोड़ा सा और पढ़ना पड़ेगा हमें। चलिए फिर हमें पूरा पढ़ना पड़ेगा इसको, मिडल के अंदर हमें आंसर मिल सकता है। ठीक है, यहाँ तक पढ़ लिया है हमने। अब देखते हैं, smells uh, that are considered to be offensive in some cultures may be perfectly perfectly acceptable in others. Therefore, our senses of smell is a means of and model for interacting with the world. Different smells can provide us with the intimate and emotionally charged experience, and the value that attach to these experiences interior, interiorized by the members of the society in a deeply personal way.
Importantly, our commonly held feelings about smell can help distinguish us from other cultures. अब देखो यहाँ पे ये पूरा पढ़ने के बाद हमें ये समझ आ रहा है कि इसके अंदर कल्चर की बात हुई है, कैसे जो एक कल्चर होता है वो दूसरे कल्चर से डिफरेंट होता है और कैसे स्मेल की वैल्यू होती है वो एक कल्चर में कुछ और होती है, दूसरे में कुछ और होती है। यहाँ तक कि यहाँ पे ये भी लिखा है कि आ, क्या लिखा है, ये देखो लिखा है ना यहाँ पे, smells that are, that are considered to be offensive in some cultures may be perfectly acceptable in others. कुछ स्मेल्स होती है वो जो कुछ कल्चर होते पर्टिकुलर कल्चर उनके अंदर क्या होती है, ऑफेंसिव होती है, लेकिन कुछ होते हैं उनके अंदर वो परफेक्टली एक्सेप्टेबल होती है। तो यहाँ से हमें पढ़ के ये समझ आ रहा है कि यहाँ पे कल्चर की और स्मेल की बात हुई है, ठीक है। अब यहाँ पे देखते हैं मोस्ट इंपॉर्टेंटली पे क्या लिखा है, इंपॉर्टेंटली पे क्या लिखा है, A commonly held feelings about smells can help distinguish us from other cultures. अब यहाँ पे देखो कल्चर को हम एक ग्रुप समझ सकते हैं, जैसे एक ग्रुप ये है, एक ग्रुप ये है, एक कल्चर ये है, एक कल्चर ये है। यहाँ पे बोल रहा है कि इस कल्चर के अंदर क्या होता है कि जो स्मेल्स होती है वो क्या है, ऑफेंसिव है, दूसरे के अंदर क्या है, परफेक्टली एक्सेप्टेबल है। तो क्या हो गया, ये ग्रुप है और ये ग्रुप है और ये कल्चर है, ये कल्चर है, एक दूसरे से क्या हो गए, अलग अलग हो गए, ठीक है। तो इतना समझ आ रहा है हमें। चलो अब Headings के अंदर चल के देखते हैं ऐसा कुछ है क्या। और नंबर चार पे देखिए, the relationship between the brain and nose, ऐसा कुछ नहीं है। Number five, the interpretation of smells as a factor in defining groups, groups की बात हुई है तो इसको एक बार रख लेते हैं। और, और नंबर फाइव सिक्स सेवन देखिए, smell is a superior sense, ऐसा कुछ भी नहीं है। The relationship between smell and feeling, smell and feeling का भी कुछ पर्टिकुलरली कोई बात नहीं है, ठीक है। तो हम नंबर फाइव के साथ जाएंगे, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, नंबर फाइव। तो क्या हो गया, the interpretation of smells as a factor in defining groups, की जो स्मेल्स होती है उनको क्या होता है, उनको अलग-अलग तरीके से इंटरप्रेट किया जाता है। कुछ कल्चर्स में वो ऑफेंसिव होती है, कुछ कल्चर्स के अंदर वो परफेक्टली एक्सेप्टेबल होती है। तो क्या हो गया, कल्चर को यहाँ पे ग्रुप से उन्होंने सिनोनिम से वो यूज़ किया है, ठीक है। सो ये जो टिप है, ये जो टिप है उसकी, उसका यूज़ कर सकते हो आप, और आप है वो इजीली क्या कर सकते हो, फाइव में से फोर तो इजीली स्कोर कर सकते हो just by looking at the first and the last lines, ठीक है। ऊपर की दो तीन लाइन देखनी है और नीचे की दो तीन लाइन देखनी है, उनको अच्छे से समझना है, तो आपको होपफुली है पाँच में से चार आंसर तो मिल ही जाएगा, जैसे अभी हमने किया है यहाँ पे, ठीक है। तो हमें कितने आंसर मिल गए, फाइव में से फोर आंसर तो हमें ऊपर की लाइन और नीचे की लाइन पढ़ते ही मिल गए, ठीक है। बस एक आंसर था जो हमें मिडल में मिला, ठीक है। तो ऐसे ही मैंने स्टार्टिंग के अंदर भी बोला था कि अगर आपको List of headings करनी है तो आपको स्टार्टिंग की और लास्ट की जो लाइंस होती हैं उनको अच्छे से पढ़ना है, अच्छे से समझना है और आपको मोस्टली आपके आंसर्स है वो मिल जाएंगे, ठीक है। एक हो सकता है एक आंसर या फिर दो आंसर जो आपको मिडल में मिलेंगे, ठीक है। बाकी सारे के सारे आंसर आपको स्टार्टिंग में और एंडिंग में मिल जाएंगे। ये है हमारी ट्रिप टिप जिसका हम यूज़ करेंगे, ठीक है। इस टिप का यूज़ कीजिए और अगर आपको किसी भी टाइप का कोई भी क्वेश्चन है, कोई भी डाउट है, आप कमेंट के अंदर पूछ सकते हो, ठीक है। और हम आपको नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे जहाँ पे हम कुछ और टॉपिक्स के बारे में बात करेंगे। इस टिप का यूज़ कीजिए और कोई लिस्ट ऑफ Headings है वो आप सॉल्व करके बताइए मुझे, आपका स्कोर बताइए, क्या डिफ़िकल्टीज आई, क्या इस टिप्स से इस, ये ट्रिक क्या रियली वैल्यूबल है, क्या इससे आप सॉल्व कर सकते हो या फिर ये मेरे साथ ही हो रहा है, आप मुझे ज़रूर कमेंट में बताइए।